दोस्तों सब लोगों को पता ही होगा कि पिछले कुछ सालों से पाकिस्तान चाइना के हथियारों के माध्यम से भारत को काउंटर करने का प्रयास कर रहा है और इस मौके का फ़ायदा चाइना की तरफ़ से भी उठाया जा रहा है और लगातार जहां पे पाकिस्तान को हथियार बेचने के नाम पे डेट ट्रैप में फांसा जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ पाकिस्तान का उपयोग करके चाइना भी भारत को दोनों दिशाओं से घेरने का एक प्रयास कर रहा है। और दोस्तों, अब इस प्रयास में पाकिस्तान के द्वारा सस्ते हथियारों को हासिल किया जा रहा है और पाकिस्तान फ़िलहाल सस्ते हथियारों के सहारे भारत को टक्कर देने का सपना देख रहा है। बेसिकली दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक दावा किया जा रहा है कि हाल ही में पाकिस्तान के तरफ़ से जो चाइनीज़ बिल्ड हंगोर क्लास के Submarine को अनवेल किया गया है, असल में ये एक सस्ते टेक्नोलॉजी का हथियार है। बेसिकली दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में ये तक दावा किया जा रहा है कि जिन सबमरीनों को पाकिस्तान के द्वारा चाइना से हासिल किया जा रहा है, असल में उन सबमरीनों का कीमत भारत के जो प्रोजेक्ट 75 आई है उसके मुकाबले में काफ़ी कम है। और साथ ही साथ इस कीमत के डिफरेंस को देखते हुए अब मीडिया में एक चर्चा का विषय ये भी बना हुआ है कि दोनों देशों के तरफ़ से एक दूसरे के खिलाफ जो सबमरीनों को लेकर अप्रोच को आगे बढ़ाया जा रहा है, उसमें कीमत का इतना अंतर कैसे हो सकता है। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान के द्वारा चाइना से जिन आठ सबमरीनों को परचेस किया गया है, असल में वैसे हर एक Submarine के लिए पाकिस्तान के द्वारा करीब करीब 410 मिलियन डॉलर खर्चा किया जा रहा है। मतलब आधा बिलियन से भी कम कीमत में पाकिस्तान को एक एक Submarine मिल रहा है, जबकि दूसरी तरफ़ भारत जो प्रोजेक्ट 75 आई को आगे बढ़ा रहा है, असल में उसका बजट करीब करीब 5.8 बिलियन डॉलर रखा गया है। और दोस्तों, इस कीमत को अगर छह Submarine से डिवाइड किया जाता है तो एक एक Submarine का कीमत साढ़े नौ सौ मिलियन डॉलर से भी अधिक, मतलब पाकिस्तान के दो सबमरीनों के कीमत से भी भारत का एक Submarine का कीमत अधिक होगा। अब दोस्तों, यहाँ पे सवाल असल में ये बना हुआ है कि पाकिस्तान को इतने कम कीमत में Submarine कैसे मिल रहा है, जबकि भारत के लिए दुगना कीमत क्यों चुकाना पड़ रहा है। बेसिकली दोस्तों, इसका जो जवाब है ये भी पाकिस्तान के इन सबमरीनों के कुछ डिटेल जानकारियों में छुपा हुआ है। और रिपोर्ट के मुताबिक पहले पाकिस्तान के द्वारा जो चाइना से हंगोर क्लास के सबमरीनों को खरीदने को लेकर कॉन्ट्रैक्ट किया गया था, असल में उसमें जर्मनी के एमटीयू के इंजन के उपयोग का बात कहा गया था, लेकिन अब जर्मनी के तरफ़ से इन इंजनों के सप्लाई को लेकर प्रतिबंध लगाने के बाद अब चाइना इन सबमरीनों में अपने इंजनों का उपयोग करेगा। मतलब पाकिस्तान के इन सबमरीनों में अब इंजनों का भी कोई भरोसा नहीं रहेगा। और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि फ़िलहाल चाइना के तरफ़ से इंजनों का कोई भी डिटेल शेयर नहीं किया गया है। और संभावना है दोस्तों ये तक भी है कि ये जो इंजन है ये असल में जर्मनी के एमटीयू इंजनों के मुकाबले में काफ़ी निचले दर्जे का होगा, जिससे कि सबमरीनों के परफॉर्मेंस के ऊपर तो इफ़ेक्ट पड़ेगा ही, साथ में इन इंजनों का जो क्षमता है वो काफ़ी कम भी हो सकता है और साथ ही साथ इन इंजनों का मेंटेनेंस और रिपेयर भी फ्रिक्वेंटली ज़रूरत पड़ सकता है। हालाँकि दोस्तों, ये जो 410 मिलियन डॉलर के लागत से पाकिस्तान के द्वारा एक एक Submarine खरीदा जा रहा है, ये भी पाकिस्तान के लिए काफ़ी महँगा है, क्योंकि पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक सिचुएशन है वो काफ़ी बदतर है। और दूसरी तरफ़ आप लोगों को ये भी बता दूँ कि पाकिस्तान के जो गवर्नमेंट है वो एक एक बिलियन डॉलर के लिए इधर उधर हाथ फैला रहा है, लेकिन दूसरी तरफ़ आठ आठ Submarine खरीदा जा रहा है, जबकि कुछ रिपोर्टों में ये तक दावा किया जा रहा है कि इन आठ सबमरीनों का डील आने वाले समय में बढ़ के बारह सबमरीनों के डील तक भी जा सकता है। और ये भी दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान केवल मात्र इन सबमरीनों से अपने बेड़े के सबमरीनों के संख्या को ही नहीं बढ़ाने वाला है, बल्कि आने वाले समय में अगस्टा 70 क्लास के सबमरीनों को भी पाकिस्तान के द्वारा इन्हीं सबमरीनों के सहारे रिप्लेस किया जा सकता है, जो कि फ्रेंच ओरिजिन Submarine है। और फ़िलहाल इन सबमरीनों के रिपेयर और स्पेयर पार्ट्स को लेकर पाकिस्तान को कई तरीके के चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है, खास करके ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के द्वारा पाकिस्तान को इसे लेकर कोई सपोर्ट नहीं किया जा रहा है। इवन दोस्तों, कुछ रिपोर्टों में तो ये तक दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान के बेड़े में जो अगस्टा 90 और अगस्टा 70 क्लास के Submarine है, वो सब असल में बिना मेंटेनेंस के ऑपरेशंस के लायक भी नहीं है और इन्हीं कारणों के वजह से पाकिस्तान चाइना से सबमरीनों को खरीद रहा है। हालाँकि और कोई देश पाकिस्तान को फ़िलहाल इस तरीके के हथियार देने के लिए तैयार भी नहीं है। मतलब चाइना के Submarine खरीदना पाकिस्तान के लिए ऑप्शन नहीं, बल्कि एक तरीके से मजबूरी बना हुआ है। वहीं पे दूसरी तरफ़ भारत के द्वारा आज से करीब करीब एक दशक पहले फ्रांस से जिन कलवरी क्लास के सबमरीनों को खरीदा गया था, उन छह सबमरीनों के लिए भी भारत के द्वारा करीब करीब 4.1 बिलियन डॉलर खर्चा किया गया था। मतलब एक एक Submarine का जो कीमत है, वो 680 मिलियन डॉलर से भी अधिक है। और आप लोगों को ये भी बता दूँ कि असल में ये जो प्रोजेक्ट 75 Submarine मतलब कलवरी क्लास के Submarine है, इसमें एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम भी नहीं है और फ़िलहाल इसमें एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम लगाया जा रहा है, जो कि इन सबमरीनों के ओवरऑल खर्चे को बढ़ा देगा। और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक करीब करीब साल 2025 तक के बजट के रूप में इन सबमरीनों का कीमत एक बिलियन डॉलर से थोड़ा कम ही होगा, जबकि प्रोजेक्ट 75 आई जिसे लेकर फ़िलहाल भारत के तरफ़ से टेंडर प्रोसेस को आगे बढ़ाया गया है, वो असल में एक बिलियन डॉलर से भी अधिक कीमत का हो सकता है। हालाँकि दोस्तों, जो कलवरी क्लास के Submarine है, उसमें एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम ना होने के बावजूद भी इन सबमरीनों का जो क्षमता है, वो चाइना के टाइप 039 Submarine मतलब पाकिस्तानी नेवी के बेड़े के जो हंगोर क्लास Submarine है, उससे काफ़ी आगे है। अब दोस्तों, कुछ एक्सपर्टों का ये तक मानना है कि ये जो सस्ते कीमत का Submarine है, ये पाकिस्तान के लिए काफ़ी बेहतर है, क्योंकि ये पाकिस्तान के बजट को सपोर्ट भी करेगा और मॉडर्नाइजेशन के जो प्लान है, उसे भी अंजाम देने में मदद करेगा। हालाँकि इन सबमरीनों के स्टेल्थ फीचर, सबमरीनों के परफॉर्मेंस और सबमरीनों के कॉम्बैट कैपेबिलिटी को लेकर डाउट है और एक्चुअल लड़ाई में ही इसके बारे में जानकारी मिलना संभव हो पाएगा, क्योंकि चाइना जैसे देश कभी भी अपने हथियारों को लेकर पक्का जानकारी नहीं देता है और हथियारों में जो क्षमता होता है उससे कई गुना बढ़ा चढ़ा के चाइना के तरफ़ से उसे पेश किया जाता है ताकि हथियारों को एक्सपोर्ट मार्केट में फ़ायदा मिले। जबकि दूसरी तरफ़ आप लोगों को यह भी बता दूँ कि चाइना के द्वारा अब तक जिन भी हथियारों को एक्सपोर्ट किया गया है, उन हथियारों का पर्दाफाश धीरे धीरे करके हो रहा है और जिन देशों के द्वारा चाइनीज़ हथियारों को खरीदा गया वो सभी देश असल में इन हथियारों को लेकर फ़िलहाल पछता रहा है। ऐसे में नो डाउट आने वाले समय में पाकिस्तान का हालत जो है वो और खराब होने वाला है, क्योंकि एक तरफ़ जहाँ पे 410 मिलियन डॉलर खर्चा करके एक एक Submarine पाकिस्तान खरीद रहा है तो वहीं पे अगर इस कीमत में ये Submarine काम लायक नहीं बना तो पाकिस्तान का पैसा भी डूबेगा और पाकिस्तान चाइना के कर्ज के जाल में और बुरी तरीके से फंसेगा।
अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे पाकिस्तान इन सबमरीनों को खरीद के मतलब सस्ते सबमरीनों को खरीद के भारत को काउंटर करने का प्रयास कर रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ लगातार इंटरनेशनल मंच पे पाकिस्तान के फजीयती होते जा रहा है। दोस्तों, इस बार जो फजीयत हुआ है वो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस को लेके हुआ है और आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूँ कि कुछ समय पहले यूरोपियन यूनियन की तरफ़ से पीआईए के ऊपर एक प्रतिबंध लगाया गया था और पाकिस्तान लगातार इस प्रयास में है कि कैसे करके इस प्रतिबंध को हटाया जाए, लेकिन यूरोपियन यूनियन की तरफ़ से फ़िलहाल इस प्रतिबंध को हटाने को लेकर मना कर दिया गया, जो कि पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा बेइज्जती तो है ही, साथ में पीआईए जैसे एयरलाइन संस्था जो कि ऑलरेडी खस्ते हालत में है, उसका सिचुएशन और खराब करेगा। यहाँ पे दोस्तों आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि असल में ये जो खबर है, ये पाकिस्तान के ए आर वाई न्यूज़ के तरफ़ से ही जारी किया गया है और उनके न्यूज़ के मुताबिक यूरोपियन यूनियन के तरफ़ से कहा गया है कि फ़िलहाल उनके पास ऐसा कोई रीजन नहीं है जिससे कि पाकिस्तान के एयरलाइंस को उनके प्रतिबंधित लिस्ट से हटाया जाए। इवन दोस्तों रिपोर्टों में ये तक दावा किया जा रहा है कि कुछ सेफ्टी को लेके यूरोपियन यूनियन को इशू था, जिस कारण के वजह से पाकिस्तानी एयरलाइन को प्रतिबंधित किया गया था, लेकिन वो सेफ्टी इशू भी सॉल्व नहीं किया गया है। और बावजूद इसके पाकिस्तान के सिविल और एविएशन अथॉरिटी की तरफ़ से यूरोपियन यूनियन के सामने प्रतिबंध को हटाने को लेकर एक रिक्वेस्ट रखा गया था। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि जो पीआईए है वो असल में पाकिस्तान के फ्लैग कैरियर है मतलब एक ऐसा एजेंसी जो कि पाकिस्तान के नेशन को रिप्रेजेंट करता है और ऐसे में इस तरीके से प्रतिबंध पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा बेइज्जती का कारण होगा। हालाँकि वहीं पे आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि खाली यूरोपियन यूनियन के अंदर ही पाकिस्तान के एयरलाइंस को प्रतिबंधित नहीं किया गया है, बल्कि इस तरीके का प्रतिबंध अलग अलग देशों में भी लग चुका है और इससे पहले पीआईओ को लेकर कई तरीके के ऐसे केसेस आ चुका है जिसमें इवन ये तक दावा किया गया कि पीआईए के सहारे स्मगलिंग के काम को भी अंजाम दिया जाता रहा। इवन दोस्तों, कुछ रिपोर्टों में तो ये तक दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान अब अपने इस एयरलाइंस को प्राइवेटाइजेशन करने का भी सोच रहा है। हालाँकि जिस तरीके से खस्ते हालत में ये एयरलाइन है और जिस तरीके से नुकसान के अंदर जा रहा है, इसे देखते हुए मुझे नहीं लगता है कि कोई भी प्राइवेट कंपनी पीआईए को ओन करने के लिए तैयार होगा। और दोस्तों, इससे भी हैरानपूर्ण बात यह है कि पीआईए जैसे संस्था का एयरक्राफ्ट जब उड़ान भर के अन्य देशों में जाता है, गारंटी नहीं है कि वो एयरक्राफ्ट फिर वापस पाकिस्तान में आए। और इसका पीछे कारण है पाकिस्तान के द्वारा उधार लेना और उधार को ना चुकाना। और आप लोगों को बता दूँ कि ऐसे पहले भी हो चुका है जब पाकिस्तान के एयरलाइन के एक एयरक्राफ्ट अपने यात्रियों को लेके विदेश में गया और वहाँ पे एयरलाइन के एयरक्राफ्ट को ही रोक लिया गया क्योंकि उनके द्वारा पैसा नहीं चुकाया गया था। और दोस्तों, ऐसे में आप समझ सकते होंगे कि पाकिस्तान का इकोनॉमिकल सिचुएशन फ़िलहाल कैसा है और इस दरमियान पीआईए को एक ऐसा बड़ा झटका और दूसरी तरफ़ पाकिस्तान के द्वारा लगातार चाइनीज़ हथियारों को खरीदना दर्शाता है कि पाकिस्तान के अंदर जो भी हो जाए मिलिट्री अपना मौज छोड़ने वाला नहीं है, चाहे आटा जितना भी महँगा हो जाए और चाहे लोग भूखे मरे। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि 410 मिलियन डॉलर के एक Submarine के द्वारा क्या पाकिस्तान भारत के एक बिलियन डॉलर के टेक्नोलॉजिकली सोफिस्टिकेटेड और एडवांस Submarine को काउंटर कर सकेगा या नहीं? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।